जरा बताओ यार, मैं लाइव हूं भाई, मेरी आवाज़ आ रही है? आवाज़ तो सही जा रही है, ठीक है। वीडियो चैट वो भी ठीक है। और good evening Viraj, good evening DJ, good evening Kapil, good evening Shivshankar, good evening Aryan, good evening Deepak Kumar Panda, F Shivshankar, everyone भाई सभी लोग नमस्कार, सभी लोग गुड इवनिंग। तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही बढ़िया टॉपिक है और टॉपिक का नाम क्या है? संस्थापक से संबंधित प्रश्न। अब देखो हर एक एग्जाम में founder से क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए इस संगठन की स्थापना किसने की, इस कंपनी की स्थापना किसने की, इस चीज की स्थापना किसने की, इसरो की स्थापना किसने की, बार की स्थापना किसने की, एप्पल की स्थापना किसने की। तो बहुत सारे जो है इस तरीके के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। सभी लोग आगे भाई, बताओ जरा मुझे, everyone is live. Good evening भाई, गुड इवनिंग, क्लियर है, गुड इवनिंग। आज मौसम सही है लखनऊ, लखनऊ का मौसम बहुत ही अच्छा है। अभी देखो आधे घंटे बाद बारिश होगी, अगर आपके यहाँ नहीं हो रही है तो मुझे नहीं पता, लेकिन हम जहाँ पे रहते हैं वहाँ हंड्रेड परसेंट बारिश होगी, ये हम आपको वादा करके बता दें, ठीक है। ये हमें अच्छे से पता है कि कुछ ही देर में यहाँ पर बारिश होने वाली है। तो गाइस संस्थापक से जो संबंधित प्रश्न है ये मैंने कहाँ कहाँ से लिए हैं ऑलरेडी मैं आपको बता देता हूँ कहाँ कहाँ से मैंने ये क्वेश्चन बनाए हैं। तो 2021 का सीजीएल का पेपर, उससे आपको सारे के सारे सात क्वेश्चन थे इससे, तो सात क्वेश्चन मैंने सीजीएल 2021 से लिए हैं, सात ही क्वेश्चन पूछे गए थे। सीएचएसएल से तीन ही क्वेश्चन थे केवल, है ना, दो या तीन क्वेश्चन थे इसमें। इसके अलावा बाकी के सारे क्वेश्चन ntpc के हैं। ntpc के लगभग लगभग पैंसठ क्वेश्चन थे, 65, और 65 में सारे तो नहीं ले पाए, लेकिन जितने हो सके उतने ले लिए, बाकी का मैं आपको बताता चलूंगा, ठीक है भाई। तो अब मुझे लगता है कि अब की शुरुआत की जाए। लाइट चली गई है। प्रणाम गुरुजी, कानपुर में रहते हैं ना आप? हाँ बनो, मैं कानपुर में रहता था, अभी नहीं रहता हूँ, ठीक है। तो आपने मुझे देखा होगा, कानपुर में ही देखा होगा, काफी समय तक मैंने बिताया है कानपुर में। चलो भाई क्लास की शुरुआत करें। पहला प्रश्न, Who among the following was the founder of Hindustan Republic Association? CGL 2021 में क्वेश्चन पूछा गया है कि हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन मतलब HRA, इसकी स्थापना दोस्तों 1924 में हुई थी। काकोरी कांड के बाद इसे बैन कर दिया गया था। इसे क्या कर दिया गया था? आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया था, बैन हो गया था ये काकोरी कांड के बाद में। और H R A Hindustan Republic Association की स्थापना सचिंद्र नाथ सन्याल के नाम पर जाती है। लेकिन ऑप्शन में आपको सचिंद्र नाथ सन्याल ना होकर उनके साथियों का नाम लिखा है, जिनमें सबसे बड़े जो साथी हैं वो है राम प्रसाद बिस्मिल। राम प्रसाद बिस्मिल को ही क्या मिला था? फांसी मिली थी, याद रखेंगे, है ना। तो, तो Ram Prasad Bismil will be the right answer. आगे चलें, क्या बताओ मुझे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, Who among the following was the founder of homeopathy? CGL 2021। Homeopathy के जनक पूछ रहा है। Robert Koch, Robert Koch, F G Hopkins, cell, Selman Waksman और सैमुअल हैनीमैन। क्वेश्चन नंबर दो का आंसर। एच एस आर ए की स्थापना भगत सिंह के द्वारा की गई थी। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में। एकदम देशभक्ति आ जाती है, समझ रहे हो, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, है ना। डी आंसर दे रहे हैं बच्चे, डी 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 डी। और कोई भाई जो D answer, D Samuel Hahnemann will be the right answer. ये आंसर सही होगा। फादर ऑफ होम्योपैथी क्या हो जाएगा? Samuel Hahnemann. Question number तीन, Pushyabhuti who ruled from the Thaneshwar. Thaneshwar है कहां पे? ये ऊपर की तरफ है, राजस्थान है, हरियाणा का क्षेत्र, उधर की तरफ एक बड़ा सा कन्नौज, जो कन्नौज है उसी की राजधानी हुआ करती थी पहले, ठीक है भाई। सैमुअल हैनीमैन जर्मनी के थे, इन्होंने, इन्होंने जो है मेडिकल बुक भी लिखा है। यस, तो कौन से वंश के थे? आप एलिमिनेट भी कर सकते हैं। चालुक्य वंश तुमको पता है, पांड्य वंश तुमको पता है, चेर वंश पता है, वर्धन वंश भी राइट आंसर। तो पुष्यभूति किस वंश के संस्थापक थे? वर्धन वंश के संस्थापक थे। और इसी वर्धन वंश के संस्थापक में आपको हर्षवर्धन याद रखना है। कौन से? हर्षवर्धन। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ठीक, तो अगर हम हर्षवर्धन की बात करें तो ये है कन्नौज, ये कन्नौज है, और ये वाला जो पूरा साम्राज्य था ये पुष्यभूति की तरह, और इन्होंने राजधानी क्या बनाई थी? इन्होंने इसी तरह की राजधानी बनाई थी। यहाँ पे देखो तो गुप्त वंश था, यहाँ पे जो है मैत्रिकास थे, चालुक्य था, यहाँ पे जो है चालुक्य की राजधानी बादामी हुआ करती थी, नीचे चेर था, पांड्य था, पल्लव था, ये सारे वंश थे। क्वेश्चन नंबर चार, who among the following the founder of the field of psych, मनोविश्लेषण के संस्थापक का नाम आपको बताना है। Who is the founder of psychoanalysis? तो साइकोएनालिसिस और मनोविश्लेषण के क्षेत्र के संस्थापक कौन थे? John Piaget, Katie Erikson, Erikson, Katie Erikson, Sigmund Freud और Carl Jung. Who is the father of psychoanalysis? बताओ भाई। 1200 पेज की बुक है मेटीरिया मेडिका। अच्छा, इसका आंसर दो फटाक से। वो हम तुम्हारी बात सब समझ रहे हैं, तुम्हारी सारी बातों से हम, बोलो आंसर क्या बनेगा भाई। फ्राइड ने काम को ही मनोविज्ञान का केंद्र माना। अच्छा भाई, Sigmund Freud is the right answer, बहुत बढ़िया, Sigmund Freud is the right answer. ये है सिगमंड फ्राइड जिन्होंने मनोवैज्ञानिक या मनोविश्लेषण का जनक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर पांच, who among the following the founder and the first chairman of commission commission of IPL? ये भाग गए हैं भारत से, ये भारत से भाग गए हैं। स्वर्गीय लेट सुषमा स्वराज जो थी पहले विदेश मंत्री हुआ करती थी, तो उनके ऊपर बहुत सारे जो है वो वो आए थे कि इन्होंने जो है वो जानबूझकर इनको भगाया, जबकि ऐसा नहीं था क्या। तो कह रहा है कि जो चेयरमैन है वो आईपीएल के पहले चेयरमैन कौन थे? तो राज सिंह डुरंगपुर, संदीप पाटिल, ललित मोदी या जगमोहन डालमिया। आंसर बनेगा Lalit Modi. This is the right answer. Nirav Modi, Lalit Modi, Vijay Mallya, बहुत सारे लोग देश छोड़ छोड़ के पैसा लेके भाग। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छह, Who among the following is one of the founding member of Bharatiya Jansangh? निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय जनसंघ के संस्थापकों में से एक था? भारतीय जनसंघ के संस्थापकों में से एक था। जनसंघ जो वर्तमान में आज भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी का मुख्य रूप से जो फाउंडिंग मेंबर थे उनमें अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी, ये दो लोग थे जिन्होंने मुख्य रूप से बीजेपी पार्टी बनाई थी, लेकिन वो हिस्सा जनसंघ का ही था, बाद में उसे बदल दिया गया। अब Shyama Prasad Mukherjee will be the right answer. Shyama Prasad Mukherjee ने मुख्य रूप से भारतीय जनसंघ के संस्थापकों में से एक रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सात, who is who was the founder of Mamluk dynasty? अब देखो मामलूक डायनेस्टी पूछ लिया तो आप कहोगे सर ये पता नहीं क्या पूछा है। मामलूक डायनेस्टी कुछ भी नहीं है, गुलाम वंश को ही हम मामलूक डायनेस्टी कहते हैं। किसको कहते हैं? गुलाम वंश को। तो गुलाम वंश कह लो या फिर मामलूक डायनेस्टी कह लो, एक ही बात है। गुलाम वंश को ही हम मामलूक डायनेस्टी कहते हैं। क्या आंसर बनेगा भाई, फटाफट आंसर दो। श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह कहां पर है? कोलकाता में है।
सुमित साहू सतना से जुड़े हैं, ए आंसर दे रहे हैं। Jitendra A, Qutubuddin Aibak, Qutubuddin Aibak, Qutubuddin Aibak. Today I am new plus three second year, Deepak Kumar Panda जुड़े हैं भाई। तो राइट आंसर बनेगा कुतुबुद्दीन ऐबक। अच्छा, कुतुबुद्दीन ऐबक की अगर हम बात करें दोस्तों तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण करा, ये तो सबको पता है, ठीक है, लेकिन इसके अलावा भी किसी चीज का निर्माण कराया था तो मुझे अच्छे से याद आ रहा है, एक चीज का और निर्माण कराया था, ठीक है। इसे लाख बख्श भी कहते थे, बिल्कुल सही है, इसे लाख बख्श भी कहते थे, लाख बख्श भी कहते थे। बताइए किसका निर्माण कराया था? ढाई दिन का झोपड़ा है, मतलब अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा, ठीक है, इसका निर्माण, ठीक है, इसका निर्माण मुख्य रूप से कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। बख्तियार खिलजी ये वही है जिन्होंने कौन सा विश्वविद्यालय जलाया था, बताओ जरा फटाफट कमेंट करो, कौन सा विश्वविद्यालय बख्तियार खिलजी ने जलाया था, कमेंट करेंगे। रजिया सुल्ताना, कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक के दामाद थे इल्तुतमिश, और इल्तुतमिश की लड़की थी रजिया सुल्ताना, पहली महिला मुगल शासक। इल्तुतमिश इनके दामाद थे, ठीक है। तो कौन सा विश्वविद्यालय इन्होंने जलाया था? तो नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय। अब पूछ लिया जाए कि नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, तो याद रखेंगे नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? Kumar Gupta. Who among who who um, among the following was the founder of Kirana Gharana classical music? तो जो किराना घराना संगीत के किराना घराने का जो संस्थापक है इनमें से कौन है? अब्दुल करीम खान, प्राणनाथ, इमदाद खान और बड़े गुलाम अली। ये बड़े है, नॉट बैड, बैड इस बड़े लिखा है, बड़े गुलाम अली खान। तो किसके द्वारा किराना घराना शास्त्रीय संगीत विक्रमशिला की स्थापना बिल्कुल सही है, धर्मपाल के द्वारा की गई थी। D will A will be the right answer, Karim Khan, Abdul Karim Khan ने किराना घराना म्यूजिक जो घराना इसकी स्थापना की थी।
Who was the founder of Grameen Bank of Bangladesh? ये सीएचएसएल में पूछा गया 2021 के, बताइए। इसी तरीके से आपसे पूछा जाए who is the inventor of HDI human development index, तो आंसर हो जाएगा पाकिस्तान के महबूब उल हक और भारत के अमर्त्य सेन। अब क्वेश्चन पूछा कि बांग्लादेश के एक व्यक्ति थे, ग्रामीण बैंक की उन्होंने स्थापना की, क्या नाम था? प्रोफेसर मोहम्मद गाथा, मोहम्मद रहीम, मोहम्मद साहब, मोहम्मद यूनुस। तो guys the right answer will be Mohammad Yunus. ये भारत के व्यक्ति है जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था आर्थिकी में। किसमें दिया गया था नोबेल प्राइज? आर्थिकी में, मतलब इकोनॉमी में, for the development of Grameen Bank of Bangladesh. ठीक है, तो ये जो सारे क्वेश्चन थे ये सीजीएल और सीएचएसएल के क्वेश्चन थे। अब हम चलते हैं एनटीपीसी क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन है? प्रार्थना समाज के संस्थापक ज्योतिबा फुले, ये सत्य शोधक समाज के संस्थापक थे। क्या नाम है? सत्य शोधक समाज। ठीक है, इनके एक किताब भी है, कमेंट बॉक्स में किताब का नाम बताएंगे। देवेंद्र नाथ टैगोर, राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज के स्थापना संस्थापक थे। किसके थे? ब्रह्म समाज के संस्थापक थे। और देवेंद्र नाथ टैगोर तत्वबोधिनी समाज, अभी आगे आएगा। मैंने पूछा था कि ज्योतिबा फुले सत्य शोधक समाज की स्थापना है, इनकी एक किताब है, इस किताब का क्या नाम है? तो किताब का नाम है गुलामगिरी। ये क्वेश्चन भी एनटीपीसी में पूछा गया है। जो भी मैं बोलता जाऊं समझते चलना। और अगर हम प्रार्थना समाज की बात करें तो Atmaram Pandurang will be the right answer, Keshav Chandra Sen और आत्माराम पांडुरंग। क्वेश्चन नंबर, ठीक है, ये तत्वबोधिनी समाज याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर, वेदांत कॉलेज की स्थापना भी राजा राममोहन राय ने की थी। गदर पार्टी के संस्थापक कौन है? गदर पार्टी की स्थापना 1913 में हुई थी। कहां पर हुई थी? कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे। किसने की थी ये बताएंगे। भारत माता पेंटिंग बिल्कुल सही। तो 1913 में सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को में इसकी स्थापना हुई थी लाला हरदयाल जी के द्वारा। अगर हम बात करें भगत सिंह, तो आप सबको पता है कि भगत सिंह ने हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन और साथ साथ में नौजवान सभा, नौजवान सभा के भी सदस्य थे।
अगर हम बात करें नानाजी देशमुख, तो ब्राह्मण विकास संस्था, ब्राह्मण विकास समाज, इसकी स्थापना इनके द्वारा की गई, इसलिए उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में इनको पुरस्कार दिया गया था। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? A will be the right answer. Why am atheist is autobiography of Bhagat Singh. Question number, good evening Namita. Facebook के संस्थापक कौन है? Who is the founder of Facebook? Steve Job किसके हैं भाई? तो सबको पता है एप्पल के हैं। एप्पल के हो गए स्टीव जॉब। बिल गेट्स किसके हो गए? तो बिल गेट्स हो गए माइक्रोसॉफ्ट के। क्लियर है भाई? और मार्क जकरबर्ग ये हो गए फेसबुक के। सर्गेई ब्रिन और स्टीव जॉब तीन लोगों ने मिलकर बनाई थी, तो ये को founder थे एप्पल के। सर्गी ब्रिन याद रखेंगे सभी लोग। American computer and scientist inter inter together with the Larry Page, he co founded the Google. Sorry, ये गूगल के हैं हेड, नॉट ये किसके हैं? ये गूगल के हेड हैं। गूगल के हेड हैं किसके साथ में? लैरी पेज के साथ। लैरी पेज के साथ में इन्होंने इसकी स्थापना की थी। ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, एप्पल कंप्यूटर कंपनी के सह संस्थापक कौन है? Who is the co founder of Apple? Steve Job, Steve Wozniak, Ronald Bain या इनमें से सभी? आशीष पांडे कह रहे हैं कि मार्क जुगरपुर जगरपुर ये एक डॉलर सैलरी लेते हैं एफबी से और अपनी बेटी होने पर उन्होंने 99% अपने शेयर्स डोनेट कर दिया था। बहुत देखो बड़े बड़े लोग डोनेशन करते रहते हैं, अभी हम लोग डोनेट नहीं कर सकते, है कि नहीं? हमारी सैलरी ही मतलब सबकी नहीं, क्या हो जाएगा सरकारी ऑप्शन इनमें से सभी, D is the right answer. Steve Jobs, Ronald Bain और स्टीव वॉज़निक। गूगल का संस्थापक कौन है? Who is the, देखो कुछ लोग होते हैं जिन्हें कितना भी पैसा मिल जाए उन्हें लगता है और पैसा और पैसा और पैसा। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनकी आवश्यकताएं पूरी हो जाएं, बात खत्म हो गई। तो अब बड़े-बड़े जो लोग हैं उनकी आवश्यकताएं क्या, आवश्यकता में क्या से क्या हो सकता है, उन्हें ज्यादा किसी चीज का शौक नहीं है, कंपनी के मेंबर हैं, जो भी चीज चाहेंगे वो ले सकते हैं। तो एक समय ऐसा आता है जब उन्हें लगता है कि भाई जितनी उनकी आवश्यकता है उनसे उनकी संपत्ति बहुत ज्यादा है, तो डोनेट करते रहते हैं। तो गूगल के संस्थापक कौन है भैया? लैरी पेज और सर्गी ब्रिन दोनों ही है, ए और बी दोनों आंसर हो जाएगा। पीपुल्स प्लान का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? पीपुल्स प्लान क्या था? पीपुल्स प्लान कह लो या बॉम्बे प्लान कह लो, बड़े बड़े चार पांच दस बारह लोग थे, है ना, बड़े बड़े बिजनेसमैन थे, इन्होंने मिलकर बॉम्बे को एक बहुत ही बढ़िया सिटी और खासकर से इकोनॉमिक कैपिटल बनाने के लिए एक प्लान बनाया, उसी को पीपल्स प्लान कहा गया। अब पीपल्स प्लान के सूत्रपात कौन थे? तो सूत्रपात का नाम है एम एन रॉय। क्या नाम है इनका? एम एन रॉय। ये इसके सूत्रपात थे। जयप्रकाश नारायण वही हैं जो इंदिरा गांधी जी के खिलाफ लड़े थे, है ना, बिहार से बिलोंग करते हैं, है ना। चलो आगे चले, क्वेश्चन नंबर, अब कौन कौन से लोग थे जिन्होंने इसको बनाया था? उसमें जे आर डी टाटा थे, जी डी बिरला थे, बहुत सारे लोग इसमें मिलकर इन्होंने इसको बनाया था। क्वेश्चन नंबर सात, यंग बंगाल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? यंग बंगाल आंदोलन, बताओ फटाफट, इसके संस्थापक का नाम क्या है? यंग बंगाल आंदोलन। अब देखो यहां पर एक लेडी शिव सदाशिव अय्यर है, इन्होंने किस चीज की स्थापना की थी? कमेंट करोगे ये वाला। पहले हम इसके बारे में बात करते हैं। विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी, ठीक है। रविन्द्रनाथ टैगोर और लेडी सदाशिव अय्यर, तो इन्होंने विमेंस इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? Women's India Association, association, women's India Association, इसकी स्थापना लेडी सदाशिव अय्यर ने की थी। और हेनरी लुई विवियन डेरोजियो ने मुख्य रूप से बंग बंगाल आंदोलन की स्थापना की थी। विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना, ठीक है। राजा मोहन ने वेदांता कॉलेज, ये सभी चीजें, और विश्व भारती कॉलेज की स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की। अनुशीलन समिति के संस्थापक कौन थे? अनुशीलन समिति के संस्थापक बताओ जरा, आंसर क्या बनेगा? अनुशीलन समिति के संस्थापक कौन थे? रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में, 1913 में नहीं मिला था भाई, हाँ 1913 मिला था नोबेल पुरस्कार गीतांजलि के लिए, सही है। ऑप्शन को सर इंग्लिश में लिख दो यार, अब ऑप्शन तो इंग्लिश में नहीं लिखे हैं, आप सारे लिखेंगे तो आधा समय इसी में निकल जाएगा, थोड़ा एडजस्ट कर दो, पढ़ देता हूं। Satish Chandra Basu option A, Henry Louis Vivian Derozio option C, Shriman Narayan Gandhi option D, Ronald Bain. तो अनुशीलन समिति के संस्थापक थे Satish Chandra Basu. A will be the right answer. The founder of Anushilan Samiti is Satindra Chandra Basu. ठीक है भाई मेरे। इसके अलावा जो है जुगांतर पूछा जाता है तो वरींद्र कुमार घोष याद रखना है, जुगांतर पार्टी थी एक। गदर मूवमेंट हरदयाल हो गया, आर्य समाज दयानंद सरस्वती हो गया। धर्म सभा के संस्थापक कौन थे? धर्म सभा के संस्थापक का नाम क्या है? मदन मोहन मालवीय ने दोस्तों हिंदू महासभा की स्थापना की थी। हिंदू महासभा। तो हिंदू महासभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? मदन मोहन मालवीय के द्वारा। लाला हरदयाल गदर पार्टी, सचिंद्र चंद्र बसु अनुशीलन समिति और राधाकांत देव ये धर्म सभा के संस्थापक थे। क्वेश्चन नंबर अठारह सौ उनतीस में उन्होंने इसकी स्थापना की थी कलकत्ता में। क्वेश्चन नंबर दस, बहमनी सल्तनत के संस्थापक कौन थे? बहुत सारी अलग अलग साम्राज्य पूछे जाते हैं, इसकी साम्राज्य की साम्राज्य की स्थापना किसने, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर बुक्का ने की थी, मुगल काल बाबर हो जाएगा, अलग अलग पूछे जाते हैं। विजयालय ने किस किसकी स्थापना की? बहलोल लोधी ने लोधी वंश की स्थापना की थी। बहलोल लोधी ने जो है वो लोधी वंश की स्थापना की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की स्थापना की थी, गुलाम वंश की स्थापना की थी। अलाउद्दीन बहमन शाह ने बहमनी वंश की स्थापना की, this is the right. और विजयालय ने किसकी स्थापना की थी? तो चालुक्य वंश की स्थापना। बताइए विजयालय विजयालय ने किसकी स्थापना की थी? चोल या Chalukya, also known as Hasan Gangu, बिल्कुल सही है, इन्हें हसन गंगू भी कहा जाता, हसन गंगू भी कहा जाता। तो चोल जो है वो आ जाएगा विजयालय। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बंगाल गजट समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? बंगाल गजट समाचार पत्र के संस्थापक का नाम बताइए। जुगल किशोर शुक्ला भारत के पहले हिंदी समाचार पत्र के संस्थापक के नाम क्या है, आप मुझे बताओ। जेम्स अगस्त हिक्की, राजा राम मोहन राय, दो याद अखबार याद रखने हैं आपको इनके नाम से। एक का नाम था मिरातुल अखबार, क्या नाम था भाई? मिरातुल अखबार, मिरातुल अखबार। और दूसरा था संवाद कौमुदी, क्या था? संवाद कौमुदी, ठीक है। जेम्स अगस्त हिक्की ने सबसे पहले बंगाल गजट की स्थापना की थी। और मैंने पूछा था कि भैया जुगल किशोर शुक्ल ने पहले हिंदी समाचार पत्र, तो Uddanda Martand, this will be the right answer. ये समाचार पत्र जुगल किशोर शुक्ल के द्वारा शुरू किया गया। क्वेश्चन नंबर, इसके अलावा अगर देखें और न्यूज़पेपर, तो युगांतर आपसे पूछा जा सकता है, मैंने सारे न्यूज़पेपर का जो है बना दिया है। तो अगर न्यूज़पेपर और देखें, बंगाल गजट जेम्स हिक्की के द्वारा हो गया, केसरी जो है वो बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा हो गया, हितावह गोपाल कृष्ण गोखले लेके आए थे। Voice of India Dadabhai Naoroji, Amrita Bazar Patrika Sisir Kumar Ghosh के द्वारा शुरू की गई थी। वंदे मातरम बिपिन चंद्र पाल के द्वारा, ठीक है। स्टेटमेंट रॉबर्ट नाइट, ये बहुत बड़ा न्यूज़पेपर है। द हिंदू कस्तूरी रंगा आयंगर, अभी वर्तमान में सबसे अच्छा न्यूज़पेपर यही माना जाता है द हिंदू। इसके अलावा जो है वो मूक नायक, मूक नायक बी आर अंबेडकर का था, इंडिपेंडेंट मोतीलाल नेहरू का था, Punjabi Lala Lajpat Rai, the Leader Madan Mohan Malviya, India and its Commonweal Annie Besant के द्वारा लागू किया गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह, मिजो नेशनल फ्रंट के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of Mizo National Front? Laldenga, Radha Swami Naicker, Hari Singh या फिर बी के नेहरू। हो गया तुम्हारा? जाओ ऑप्शन सही उड़ा दो भैया। Laldenga is the right answer. Option से उड़ा दो, आंसर बन जाएगा। Laldenga will be the right answer. तो लाल डेंगा ने इसकी स्थापना की थी मिजो नेशनल फ्रंट। वर्तमान में जोरामथांगा इसके प्रेसिडेंट रहे। लाल लीडर, लीडर जो है वो लाल डेंगा रहे। 1959 में से स्टार्ट किया गया था। 1875 में इंडियन लीग की स्थापना किसने की थी? 1875 में बहुत सारी चीजें हुई हैं। अठारह सौ पचहत्तर, अठारह सौ पचहत्तर में दोस्तों आपको पता है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना भी 1875 में ही हुई थी। और गाइस 1875 में ही आर्य समाज की स्थापना भी हुई है, आर्य समाज की स्थापना। और 1875 में ही जो है वो इंडियन लीग की स्थापना हुई है किसके द्वारा? तो शिशिर कुमार घोष, राधा स्वामी अय्यर, लाल डेंगा, ये हो नहीं सकता, बंगाल गजट हो गया, ये भी नहीं हो सकता, या तो शिशिर कुमार घोष होंगे या राधा स्वामी अय्यर होंगे। Sisir Kumar Ghosh will be the right answer. Sisir Kumar Ghosh ने इंडियन लीग की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर चौदह, विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? ऑलरेडी बता चुका हूं। अगर मैं आपसे कहूं कि पाकिस्तान में मौजूद तक्षशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की, तो क्वेश्चन थोड़ा बढ़िया है। जरा मुझे बताओ तक्षशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तक्षशिला विश्वविद्यालय की स्थापना, कमेंट करो भैया तेजी में, बोलिए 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 भाई बोलिए।
क्या हो जाएगा? तो तक्षशिला विश्वविद्यालय की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। कुमारगुप्त के द्वारा जो है वो नालंदा विश्वविद्यालय बनाया गया। ये हो गया नालंदा, ये हो गया तक्षशिला, तक्षशिला, और ये हो गया हमारा विक्रमशिला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बीएआरसी के संस्थापक कौन थे? बीआरसी का पहला नाम कुछ और था। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के संस्थापक कौन थे? तो बीएआरसी के संस्थापक वही थे जिन्हें भारत में नाभिकीय ऊर्जा का जनक कहा जाता है। पीसी मोहलानोबिस इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट के संस्थापक माने जाते हैं। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष कार्यक्रम के जो है वो क्या माने, इसरो के संस्थापक माने जाते हैं। और डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा बीएआरसी के संस्थापक माने जाते हैं। मिसाइल मैन एपीजे अब्दुल कलाम को कहते हैं। हेनरी ड्यूनेंट ने जिनेवा में किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना की थी? हेनरी ड्यूनेंट ने जिनेवा में, इसका हेडक्वार्टर भी आज भी जिनेवा में ही है, इसका हेडक्वार्टर आज भी जिनेवा में ही है। अब आप कहोगे सर जिनेवा में तो भाई हेडक्वार्टर डब्ल्यू एच ओ का भी है, बिल्कुल सही बात है, और रेड क्रॉस का भी है, बिल्कुल सही बात है। बाकी वर्ल्ड बैंक का वॉशिंगटन डीसी में है, ठीक है, वॉशिंगटन डीसी में है इसका हेडक्वार्टर। और अगर हम इसकी बात करें तो इसका हेडक्वार्टर रोम इटली में है। अब राइट आंसर बनेगा रेड क्रॉस, रेड क्रॉस। अब आपको बताना है कि रेड क्रॉस डे हम कब मनाते हैं, रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है, इंटरनेशनल रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? हाँ, तीन बार इनको नोबेल मिला, बिल्कुल सही है। रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है बताओ भैया, क्या आंसर बनेगा? रेड क्रॉस डे आठ मई, आठ मई, आठ मई, आठ मई, आठ eighth of May. Question number सत्रह, निम्नलिखित में से कौन स्वराज पार्टी के नेता थे? स्वराज पार्टी का निर्माण 1923 में हुआ। निर्माण क्यों हुआ? क्योंकि 1920 में होने वाले असहयोग आंदोलन को अचानक से रोक दिया जाता है जब गांधी जी असहयोग आंदोलन को वापस ले लेते हैं। वापस क्यों ले लेते हैं? क्योंकि 1922 में चौरी चौरा नामक स्थान पर कुछ लोगों ने एक पुलिस चौकी जला दी और ये पुलिस चौकी जल-, जलाने के कारण वहां पे बहुत सारे लोग मारे जाते हैं, जिसके कारण गांधी जी उस आंदोलन को वापस लेते हैं। अब एक बहुत तेजी चल रहे आंदोलन को दिशा देने के लिए एक पार्टी का निर्माण किया गया और 1925 में होने वाले विधानसभा के चुनाव में पार्टिसिपेट करने के लिए भी स्वराज पार्टी का निर्माण किया गया। कौन कौन थे? चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू मतलब जवाहरलाल नेहरू के पिता। C will be the right answer. Question number 18, Apple Inc के संस्थापक कौन है? संस्थापक कौन नहीं है? Who is not the founder of Apple INC? आपको पता है कि एप्पल का निर्माण पहले बहुत सारे को founder थे, है ना। तो गाइस इसके पहले बहुत सारे को founder थे जिन्होंने मिलकर ही कंपनी बनाई थी, स्टीव जॉब, स्टीव वॉजनिक और रोनाल्ड बैन, लेकिन मार्क जुकरबर्ग इसमें नहीं आएंगे। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of Brahmo Samaj? Dwarkanath Tagore, Keshav Chandra Sen, Raja Ram Mohan Roy और ईश्वर चंद विद्यासागर। क्वेश्चन समझ में आ गया? क्वेश्चन क्या है कि ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है? रविंद्र कौन सा है? द्वारकानाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन, राजा राम मोहन राय और ईश्वर चंद विद्यासागर। ईश्वर चंद विद्यासागर, बताओ भाई क्या आंसर बनेगा? Raja Ram Mohan Roy the right answer. Question number 20, Kanshiram किस पार्टी के संस्थापक हैं? तो आपको बताना है कि कांशीराम किस पार्टी के संस्थापक हैं। वैसे तो पहले बाद पहले ये पार्टी जो है वो इसका नाम हुआ करता था, बाद में इसका नाम बदल दिया, बहुजन समाजवादी पार्टी, फिर समाजवादी पार्टी ऐसे करके होने लगा। फिर कांशीराम के जो चेले थे उनमें भी डिवीजन हो गया, ऐसे करके नई नई पार्टियां बहुत सारी बनती चली गई। तो कांशीराम जिस पार्टी के संस्थापक थे वो थी Bahujan Samajwadi party, with B will be the right answer. Bharatiya Janata party already मैं बता चुका हूं कौन कौन किन व्यक्तियों ने इसकी स्थापना की थी, तो अटल बिहारी वाजपेयी और कांशीराम और, और साथ में लाल कृष्ण आडवाणी, ठीक है। Congress party A O Hume is the right answer. Question number 21, 2019 में भारत रत्न विजेता जो कि ब्राह्मण विकास संस्था के संस्थापक थे। शुरुआत में मैंने ये क्वेश्चन आपको बता दिया है, शुरुआत में मैंने आपको ये आत्मीय समाज के founder भी थे, बिल्कुल सही है, आत्मीय समाज के भी founder थे, बिल्कुल बात आप सही कह रहे हो। आगे चलो भाई, उन्नीस दो हजार उन्नीस में भारत रत्न विजेता। अब देखो 2019 में किन किन को भारत रत्न मिला? नानाजी देशमुख को भी मिला, भूपेन हजारिका को मिला, प्रणब मुखर्जी को मिला, क्या नहीं मिला, और अटल बिहारी वाजपेयी जी को नहीं मिला, 2019 में नहीं मिला इनको। बताओ भाई आंसर।
ब्राह्मण विकास संस्था के संस्थापक थे, ब्राह्मण विकास संस्था के संस्थापक थे Nanaji Deshmukh. A will be the right answer, तो ए आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22, 2019 में बाबू शिव प्रसाद गुप्ता और महात्मा गांधी के साथ में काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन थे? काशी विद्यापीठ के संस्थापक, ये 2019 नहीं होना चाहिए, कुछ गड़बड़ लिखा है यहाँ पे, उसे हटा देना, उसे मत लेना। बताइए काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन आपको नजर आ रहे हैं? Bhagwan Das is the right answer. Question number 23, Microsoft के संस्थापक कौन है? माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक कौन है? Bill Gates, Larry Page, Paul Allen और ए और सी दोनों, बिल गेट्स और पॉल एलन। देखो लैरी पेज तो वैसे ही तुमको पता है कि गूगल के हैं, तो ये हो नहीं सकता। अब या तो आंसर सी होगा या ए होगा या डी होगा, इन्हीं तीनों में एक बनेगा। लेकिन अगर ध्यान से देखोगे तो बिल गेट्स भी आपको पता है कंफर्म के बिल गेट्स भी हो सकता है, तो ये होगा। अब लेकिन सी भी हो सकता है, तो ए और C will be the right answer, D option सही है। पॉल एलन और लैरी और, अ, साथ साथ में बिल गेट्स दोनों के द्वारा ही माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना की गई थी। डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक किस संस्था के संस्थापक हैं? स्वराज पार्टी तुमको पता है कि मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा शुरू की गई थी। रेड क्रॉस पता है हेनरी ड्यूनेंट के द्वारा शुरू की गई थी, तो ये दोनों ऑप्शन हट गए। अब या तो सुलभ इंटरनेशनल होगा या बालिका विद्यालय होगा, इन्हीं दोनों में कोई ना कोई एक आंसर सही बन जाएगा। ठीक है भाई, बताओ आंसर क्या बनेगा? डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक किस संस्था के, किस पार्टी, आ, किसके संस्थापक हैं? 2016 का महात्मा गांधी अवार्ड बिंदेश्वर पाठक को मिला था और ये सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक है। This is the right answer. और बालिका विद्यालय के संस्थापक है सावित्रीबाई फुले। क्लियर है भाई? तो Sulabh International, Bindeshwar Pathak, Indian socialist and social entrepreneur, he is the founder of Sulabh International, India based social service organisation which work to promote the human rights, environmental sanitation, non conventional source of energy, waste management and social reform through education. इन सभी चीजों में इन्होंने काम किया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के संस्थापक कौन है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आजकल देख रहे हो ना, अभी 4 बजे मेरे लिख के आ रहा था कि don't go outside आफ्टर 5 पीएम, क्योंकि बारिश होने वाली है। तो मोबाइल को कैसे पता चल गया बारिश होने वाली है? क्योंकि मोबाइल सारे के सारे डेटा के साथ में कनेक्टेड है। ये आपकी जरूरतों को समझता है कि भैया आप कब कितने टाइम पे कहाँ जाते हैं, तो उस हिसाब से ये आपको रिकमेंडेशंस भेजता है, आपको रिकमेंड करता है। आसान भाषा में समझे तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो इंसान को उसकी जरूरत के हिसाब से क्या करता है, चीजें दिखाता है। जॉन मैकार्थी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के संस्थापक रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 28, सोलह अठारह सौ इकसठ में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संस्थापक कौन रहे हैं? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संस्थापक। अब दो चीज तो मुझे वैसे ही नजर आ रही है कि पॉल एलन माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक हैं, शिशिर कुमार घोष अनुशीलन समिति से जुड़े हुए हैं, ये दोनों नहीं हो सकता, इन्हें भी हटा दो और इन्हें भी हटा दो। अब दो ऑप्शन ऐसे हैं जिसमें आपका सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है, हो सकता है बी हो सकता है सी हो। दयाराम साहनी ने 1921 में सबसे पहले हड़प्पा जो है जो साइट उसकी खोज की थी, मोहनजोदड़ो रखालदास बनर्जी ने की थी। Alexander Cunningham will be the right answer, जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के संस्थापक रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 30, खालसा खालसा पंथ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? गुरु गो, गुरु रामदास, गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर या फिर गुरु अर्जुन देव। आज बड़ा स्पीड में चल रहे हैं हम, समझ रहे हो? 40 क्वेश्चन करा दिए मैंने, बहुत ही तेज स्पीड है। क्या लिख रहा है लड़का? कुछ लिख रहा है बच्चा, देख लेते हैं। भाई अभी सर की फेस सता चली गई, अरे यार क्या हो जाएगा? Guru Gobind Singh is the right answer. दोस्तों अमृतसर शहर, अमृतसर शहर की स्थापना गुरु रामदास ने की थी, याद रखेंगे सभी लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। और साथ साथ में जो गोल्डन टेम्पल है उसकी नींव भी गुरु रामदास ने रखी थी, लेकिन बाद में बाद में जाकर अर्जुन देव ने उसे पूरा कंप्लीट करवाया। गुरु तेग बहादुर के बच्चों को गुरु तेग बहादुर को औरंगजेब ने मरवा दिया था, ये भी याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर इकतीस, दास वंश की स्थापना किसने की थी? तो दास वंश कह लो या ममलूक डायनेस्टी कह लो, एक ही बात है, Qutubuddin Aibak will be the right answer. Question, अब देखो ये बहुत सारे वंश हैं और इनके संस्थापक हैं, याद रखेंगे। ये कंप्लीट पीडीएफ मैंने बना दिया है कि बहुत सारे वंश और उनके संस्थापक। हर्यक डायनेस्टी के संस्थापक का नाम बिंबिसार था। शिशुनाग वंश के संस्थापक शिशुनाग ही थे। नंद वंश के संस्थापक महापद्म नंद थे। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। सिंह वंश का संस्थापक पुष्यमित्र शुंग था, ठीक है, शुंग वंश का संस्थापक। इसके बाद कण्वा, वसुदेव कण्वा थे। गुप्त वंश के संस्थापक श्रीगुप्त थे। आगे चलेंगे तो चोल वंश के संस्थापक विजयालय चोल थे, ठीक। सातवाहन शिमुका हो जाएगा। कुषाण वंश के संस्थापक कजुआ कडाब्दी कदापीश हो जाएगा, कजुला कदापीश। पल्लव वंश के संस्थापक सिंह विष्णु या फिर सिंह विष्णु थे। चालुक्य वंश के संस्थापक पुलकेशन प्रथम थे। राष्ट्रकूट, दंती दुर्ग, तिलेव वंश कुतुबुद्दीन ऐबक, खिलजी वंश जलालुद्दीन खिलजी और तुगलक वंश के संस्थापक भी, ठीक है, गयासुद्दीन तुगलक। विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई? ऑलरेडी मैं क्लास की शुरुआत में आपको बता चुका हूं कि विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई है। आत्माराम पांडुरंग के द्वारा प्रार्थना समाज की स्थापना की गई है। किसकी? प्रार्थना समाज की स्थापना। मदन मोहन मालवीय, मदन मोहन मालवीय बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना मदन मोहन मालवीय के द्वारा की गई थी, बीएचयू की स्थापना। Rabindranath Tagore will be the right answer, जिन्होंने विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना की है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, सत्रह सौ चौरासी में द एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इनमें से एक व्यक्ति हैं महागोविंद नराणे, रनाडे। महागोविंद रनाडे ने पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की थी। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना। हेनरी विवियन डेरिजियो, इसके द्वारा बंग भंग आंदोलन, बंग भंग आंदोलन, ठीक। विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सत्रह सौ चौरासी में की थी।
Question number 35, scheduled caste federation and independent labour party की स्थापना किसके द्वारा की गई है? शेड्यूल्ड कास्ट फेडरेशन और साथ साथ में इंडिपेंडेंस लेबर पार्टी, बताओ जरा क्या आंसर बनेगा भाई? सौरभ तिवारी कह रहे Ambedkar, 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 Ambedkar is the right answer, बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर 36, 1919 में सत्याग्रह सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? 1919 में सत्याग्रह सभा भीमराव अंबेडकर, महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू या फिर जयप्रकाश नारायण। राधे राधे दुर्गा, कैसी हो? सब बढ़िया, मजे में, सब ठीक ठाक? आज ठंडी लगेगी, काफी बारिश बारिश हो रही है आसपास। तो 1919 में सत्याग्रह सभा की स्थापना भीमराव अंबेडकर, महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू या फिर Jayaprakash Narayan. The answer will be Mahatma Gandhi. ये आंसर सही हो जाए। महात्मा गांधी के द्वारा ही इसकी स्थापना की गई थी। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी है ना, अभिनव भारत वी डी सावरकर याद रखेंगे, अभिनव भारत और या फिर अभिनव मित्र भी कहते हैं, मित्र मेला, मित्र मेला। तो आंसर आ गया भाई, Gopal Krishna Gokhale is the right answer, servant of India society. Tattvabodhini Sabha की स्थापना किसने की थी? तत्वबोधिनी सभा अलेक्जेंडर कनिंघम, अभी मैं बता के आया हूं कि अलेक्जेंडर कनिंघम ने पुरातत्व विभाग की स्थापना की थी। पुरातत्व जो भारतीय पुरातत्व विभाग है उसके संस्थापक अलेक्जेंडर कनिंघम है। विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना रविन्द्रनाथ ठाकुर ने की थी या टैगोर ने। विश्व भारती गोपाल कृष्ण गोखले ऑलरेडी मैं बता के आया हूं अभी आपको। Right answer will be Debendranath Tagore, this is the right answer. Question number 40, Natal Indian Congress की स्थापना किसने की थी? नटाल इंडियन कांग्रेस, बताओ भाई, कमेंट करो फटाफट। नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई है? महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, भीमराव अंबेडकर या फिर मोतीलाल नेहरू? तो Mahatma Gandhi is the right answer. Subhash Chandra Bose के द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी, फॉरवर्ड ब्लॉक जो कि कांग्रेस का ही हिस्सा था। आजाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी, आजाद हिंद फौज की स्थापना की गई थी, या फिर इंडियन नेशनल आर्मी, एक ही बात है, आईएनए कह सकते हैं इसको, ठीक है। लेबर पार्टी और हरिजन सेवक संघ, वो गांधी जी के द्वारा थी हरिजन सेवक संघ, इन्होंने हरिजन सेवक संघ की स्थापना भी की थी, हरिजन सेवक संघ। क्वेश्चन नंबर 22, टाटा मूलभूत अनुसंधान संस्थान, Tata fundamental research institute was established by Vikram Sarabhai, Ratan Tata, Govind Swarup, Jahangir Homi Jahangir Bhabha. तो भाई मेरे देखो है क्या कि अगर टीआईएफआर की बात करें, Tata institute of fundamental research, यही बाद में जाके बीएआरसी में कन्वर्ट हो जाता। और इसकी स्थापना दो लोगों ने की थी, एक तो थे जेआरडी टाटा, जिनका नाम यहां पर नहीं है, जेआरडी टाटा, और जो दूसरे व्यक्ति थे उनका नाम क्या था? उनका नाम था डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। इन दोनों लोगों ने मिलकर इसकी स्थापना की, टीआईएफआर। क्लियर है? कब की थी? 1945 में, ठीक है। पाल राजवंश के संस्थापक कौन है? Who was the founder of Pal dynasty? Gopal प्रथम, धर्मपाल, देवपाल या फिर उपर्युक्त में से सभी, सारे के सारे। बताओ जरा।
ये लोन वाले आजकल बहुत लोन बांट रहे हैं, सुबह से लेके शाम तक कॉल करते रहते हैं, लोन ले लो लोन। भैया जिसको जरूरत है उसे तो तुम कॉल नहीं करते, और जिसको जरूरत नहीं है उसे तुम पका लेते हो। मैं विश्वास नहीं करोगे, मैं इतने नंबर ब्लॉक करता हूं डेली, तो समझ नहीं आता कि ये करना क्या चाह रहे हैं, कितना लोन बांटेंगे। क्या बनेगा आंसर? गोपाल प्रथम, गोपाल प्रथम इज द राइट आंसर। आठा आठवीं शताब्दी में इसका इन्होंने विकास किया था, मतलब इसकी स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर चवालीस, निम्नलिखित में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय को पुनः स्थापित किया और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में कि तक्षशिला अगर पूछा जाए तो चंद्रगुप्त मौर्य लगा देना, नालंदा पूछा जाए तो धर्मपाल लगा देना, है ना, और अगर आ, क्या कहते हैं कुमार गुप्त लगा देना, और विक्रमशिला पूछा जाए तो धर्मपाल लगा देना। अब वो क्या कह रहा है, नालंदा विश्वविद्यालय को तो पुनः स्थापित किया और विक्रमशिला की स्थापना की, मतलब क्या आंसर होगा? Dharmapala is the right answer. Chola साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? अभी बता के आए हैं, चोल चालुक्य। लोन के लिए आप भी कंट्री छोड़ दें, लोन ले गए। अच्छा भाई, इतना पैसा इकट्ठा नहीं हुआ अभी, और ना ही लोन इतना देंगे कि तुम कंट्री छोड़ पाओ, समझ रहे हो? और इतने बड़े बिजनेस कंट्री तो तब छोड़ी जाती है जब तुम्हारे पास पंद्रह बीस हजार करोड़ हो। पंद्रह बीस हजार करोड़, यहाँ एक करोड़ नहीं हुआ। <laughs> चल, पता बड़े चालीस पचास लाख रुपए लेके गए अमेरिका, वहां पहुंचे तो पता चला कि चालीस पचास लाख में तो घर भी नहीं आ रहा, घर तो छोड़ो टैक्सी भी नहीं आ रही है। तो ऐसे भागने का क्या फायदा है? अगर भागना है तो पांच सौ, छह सौ, हजार, पंद्रह सौ करोड़ लेके भागो यार, चालीस पचास लेके क्या काम चलेगा? है? Vijayalaya is the right answer. पता चले वहां पे तो इन लोगों के बड़े बड़े मुकदमे चल रहे हैं, तो फीस ही होगी पचास लाख रुपए एक हियरिंग की। बादामी के चालुक्य राजवंश के संस्थापक कौन था? कीर्ति वर्मन प्रथम, पुलकेशन, मंगलेशा और पुलकेशन द्वितीय। समझ रहे हो? लोन बैंक एक ऐसी चीज है जहां पे बड़े बड़े अरबपति खरबपति पैसा लेते हैं, उसका भूल जाते हैं।
बैंक बेचारी परेशान रहती है कि पैसा कैसे वापस आए। फिर कुछ दिन के बाद बैंक कहती है कि एक काम करो, चलो ठीक है, तुम अब पैसे नहीं दे पा रहे हो तो इंटरेस्ट छोड़ देते हैं, इंटरेस्ट को हम छोड़ देते हैं, आप केवल मूलधन मूलधन दे दो। फिर मूलधन भी नहीं देते। फिर कुछ दिन के बाद कहती है बैंक के भैया एक काम करो, पचास परसेंट ही दे दो, आपने पांच हजार करोड़ रुपए लिया है, ढाई हजार करोड़ दे दो, वो भी नहीं देते हैं। फिर क्या होता है, फिर सरकार कहती है ठीक है भाई, बहुत गरीब आदमी है बेचारे के पास दो चार पैसा खाने के लिए नहीं है, है ना, सब्जी अब्जी भी नहीं आ रही घर के, ये इतना गरीब आदमी है, चलो कोई बात नहीं, इसके पांच हजार करोड़ रुपए हम माफ कर देते हैं, राइट ऑफ कर देते हैं। समझ रहे हो? तो ये बहुत गरीब लोग हैं, इनके पास बिल्कुल पैसा नहीं। ये बात है कि नहीं है? तो बादामी के चालुक्य राजवंश के संस्थापक कौन थे भाई? तो बादामी के Pulakeshin will be the right answer, Pulakeshin he answer सही हो जाएगा, ऑलरेडी बता चुका हूं मैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सातवाहन राजवंश के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of Satavahana dynasty? Simuka, Kanha, Satakarni और तुम ट्रेन व्रेन मत लूटना, नहीं तो पुलिस वाले बहुत मारते हैं, मैं सच बता रहा हूं। नहीं तुम लोग बिल्कुल गरीब नहीं हो, बताओ तुम लोग गरीब होते तो बैंक तुम्हारा कर्ज माफ करती कि नहीं करती? गरीब इंसान है, कोर्ट भी कहती है चलो गरीब इंसान है बेचारे पास खाने के नहीं है, तुम्हारा कभी कर्ज माफ हुआ? नहीं हुआ। तो गरीब लोग वो हैं जो जिनके पास पंद्रह बीस हजार करोड़ रुपए होते हैं, वो गरीब में आते हैं, समझे? हम लोग गरीब नहीं हैं, हम लोग अमीर हैं। हम लोग कितना टैक्स भरते हैं? इनकम टैक्स कितना है? बीस परसेंट है कि नहीं है? बीस परसेंट भरते हैं टैक्स, है ना। और कॉर्पोरेट टैक्स कितना होता है? कॉर्पोरेट टैक्स एक परसेंट, दो परसेंट, है ना। तो ये गरीब है बेचारे, दे नहीं पा रहे। क्या हो जाएगा? Simuka will be the right answer. तो शिमुका सातवाहन राजवंश का प्राचीन राजवंश था जिसे केंद्रीय दक्षिण भारत पर शासन किया था, और इसमें जो है वो शिमुका ही इसके वंश के शासक थे। तो ये टोटल आपके लगभग, आप अगर इन समाप्त करें तो लगभग पैंतालीस क्वेश्चन थे टोटल, कुछ क्वेश्चन नहीं थे उसमें। तो टोटल अगर हम बात करें तो thirty five, forty five question थे जो founder, founder मेंबर से थे या संस्थापक से थे, और इसमें लगभग लगभग मैंने पूरे करा दिए हैं। इतना अगर आप पढ़ के जाओगे तो मुझे नहीं लगता कि आपसे और इसके अलावा एक्स्ट्रा कोई पूछेगा, है ना। और बहुत पढ़ने कुछ पूछने तो कुछ भी पूछ सकता है, पूछने को तो वो ये भी पूछ सकता है कि बताइए कि जो चाइना की जो कुंग डायनेस्टी थी उसके संस्थापक कौन थे। ऐसे क्वेश्चन भी इस सीजन में पूछे गए हैं, लेकिन देखो वो तुम पढ़ के भी नहीं कर पाओगे। तो बेटर है कि जितना एक नॉर्मल है हमेशा उतना पढ़ो जो जरूरी है। पढ़ने को तो पूरा समुद्र पड़ा है, सागर पड़ा है, पूरा इतिहास पड़ा है। तुम अगर चाइना में पढ़ना स्टार्ट कर दोगे तो कभी वही खत्म नहीं होगा। भारत का तुम एक टॉपिक साइंस पढ़ना स्टार्ट कर दोगे उसी खत्म नहीं कर पाओगे। तो उतना पढ़ो जितना लिमिटेड है, जितना मैं क्लास में कराता हूँ इतना सफिशिएंट होता है, मोर देन सफिशिएंट होता है, इससे ज्यादा आपको जाने की जरूरत है नहीं। मुझे पर्सनली यही लगता है। बाकी तो पढ़ने के लिए कुछ भी पढ़ा है। रात में साढ़े नौ बजे भी क्लास होगी। आज साढ़े नौ बजे जो है साइंस की मैराथन क्लास है, तो आज साइंस में अपना दिमाग लगाएं जो बच्चे ग्रुप डी ग्रुप डी तैयारी कर रहे हैं, तो साइंस मैराथन, ठीक है, साइंस मैराथन भी क्लास है साढ़े नौ। क्लियर है भाई मेरे? ओके, तो थैंक यू सो मच सभी लोग। जो बच्चे अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, बहुत सारे बच्चे अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन लेते रहते हैं, तो मेरा कोड अप्लाई करें। कोड क्या है? योगेंद्र। 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको सात हज़ार आठ सौ रुपये का मिलेगा और इसमें 10% डिस्काउंट हो जाएगा, तो 7020 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे तीन सौ पच्चीस रुपये जो है वो 293 हो जाएगा, तो ये भी आप याद रखें, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें, खुश रहें, एक नंबर टनाटन रहें। और सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करा करें, इससे हमें अच्छा लगता है, पैसे मिलते हैं, हर लाइक के पाँच हजार रुपए, ठीक है। तो लाइक जरूर करें, सर की संपत्ति बढ़ाएं, प्रत्येक लाइक का पाँच हजार मिलता है, ठीक है। ढाई हजार तुमको दे देंगे, ढाई हजार हम रख लेंगे, ठीक है। और अगर तुम शेयर करोगे तो दस हजार मिलेगा, तो पाँच पाँच हजार आराम से शेयर कर लेंगे, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब भी करें। चलो भाई आज के लिए इतना ही। Thank you all, bye bye all. देखते रहिए और बने रहिए let's crack SSC and railway पर। Bye bye.